आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएँगे जो आप अपनी डेली लाइफ में कर सकते हैं। और ये प्रयोग बहुत सिंपल है, लौंग का प्रयोग। लौंग तो आपके घर में होगा ही। लौंग आपके खुशियों को बढ़ाता है, नकारात्मक शक्तियों को दूर भगाता है और जीवन में उत्साह, उमंग भरता है। लौंग तांत्रिक प्रयोग में भी काम आता है, पूजा पाठ में भी काम आता है और घर में आप किचन में भी रखते ही होंगे लौंग। तो अब जो हम प्रयोग बताएँगे उसके लिए आप थोड़ा सा लौंग खरीद कर लाकर अपने घर के पूजा स्थान पर रख लें, क्योंकि ये आपको लंबे समय तक प्रयोग करना है। जब आपको इसके रिजल्ट मिलने लगेंगे तो आप फिर कभी नहीं छोड़ेंगे इस प्रयोग को करना। बहुत सिंपल है। आज हमको, हम आपको तीन तरह के प्रयोग बताएँगे बहुत सिंपल तरीके से। देखिए, जब भी आप घर में पूजा पाठ करते हैं, दीपक जलाते हैं, तो घी का जब दिया जलाएँ तो उसमें लाल धागे, जो मोली धागा होता है ना, कच्चे धागा को लाल रंग से कलर किया हुआ रहता है, तो आप उसी का बाती लगाइएगा और उसमें एक लौंग डाल दीजिएगा। देखिए, व्यक्ति को कोई ना कोई तो मन्नत होती ही है हर किसी की। अब आपके अपने घर की मन्नत है, आपको धन चाहिए, आपको अपना वाहन चाहिए, आपको ज़मीन जगह चाहिए, आपको विवाह कराना है, जो भी मन्नत है, अगर आप नियमित रूप से दीपक में लौंग डालकर जलाते हैं तो आपकी विश पूरी हो जाती है। अब चूँकि ये तो हमने आपको कहा कि जब दिया जलाते हैं घर में पूजा पाठ के समय, शाम में भी लौंग आप जला सकते हैं जब आप धूप दीप दिखाते हैं उस समय। और लौंग के जगह वैसे शाम के वक्त आप काली मिर्च, सरसों के दाने, कोई भी चीज़ प्रयोग कीजिए, लेकिन सुबह की पूजा में लौंग डालना मत भूलिएगा, सिर्फ लौंग। आप अपने घर में पूजा जब करते हैं तो आपके घर में माँ दुर्गा की तस्वीर जरूर होगी। अगर माँ दुर्गा की नहीं है तो आप शिव जी पार्वती जी की पूजा करते हैं ना, शिव परिवार की। शिव परिवार हर किसी के घर में होना चाहिए। तो माँ पार्वती का ही स्वरूप दुर्गा जी हैं, इसलिए आप माँ पार्वती के सामने माँ दुर्गा का स्वरूप मानकर उनका ध्यान करके दो लौंग रोज अर्पित करें। जैसे कि आज आपने दो लौंग अर्पित किया तो कल उसको उठा लीजिएगा और प्रसाद के रूप में घर के जो मुखिया हैं, जो मेन व्यक्ति हैं, उनको खाने को दीजिए। वो जब भी घर से बाहर निकलते हैं, एक लौंग मुंह में ले ले, एक पॉकेट में रख ले और बाद में पॉकेट वाला भी लौंग खा ले। इससे उनका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और मुश्किलें जीवन में कम हो जाएगी। और दूसरी बात, ये प्रयोग हर रोज़ करना है, बस अगले दिन उठाना है। आज आपने अर्पित किया, कल उठाइए, कल अर्पित किया, परसों उठाइए, ये एक नियम बना लें। अब दूसरा प्रयोग, जब आप चूँकि हनुमान जी की बात करें तो अगर आप एक नियम बना लेते हैं कि हनुमान जी की पूजा के समय अगर आप, एक छोटा सा प्रयोग है, देखिए, अगर कर्जों की समस्या से फंसे हुए हैं तो आप हनुमान जी को मंगलवार के दिन पान के पत्ता में लौंग इलायची रख कर बीड़ा बनाकर उनको अर्पित करना शुरू कर दीजिए शाम के वक्त। कर्ज की मुश्किलें दूर होती है और धन भी आता है। और अगर राहु केतु ज़्यादा परेशान करे, अब राहु केतु परेशान का मतलब जैसे कि आकस्मिक समस्याएं, बाधाएं, ऊपरी बला, तंत्र मंत्र क्रियाएं, तब आप शिव जी को दो लौंग हर सोमवार को अर्पित कीजिए, इससे ऊपरी बला टल जाती है। अब चूँकि ये भी एक बात याद रखिए कि जब पूजा पाठ करते हैं, धूप दीप दिखाते हैं, दिया बाती करते हैं, आरती करते हैं, तो लौंग डालना मत भूलिएगा। अब ये छोटा सा प्रयोग करके देखिए, आपको इसके रिजल्ट हंड्रेड।
परसेंट मिलेंगे। और अगर राहु केतु की समस्या ज़्यादा परेशान करे, तब शिवलिंग पर दो लौंग सोमवार के दिन अर्पित कर दें। ऐसा करने से आपके जीवन में जो राहु केतु आपको परेशान कर रहे हैं, वो समाप्त हो जाएँगे। अगर आप चाहें तो रात में तकिए के नीचे लौंग रख लें और अगले दिन सुबह जाकर शिवलिंग पर भी अर्पित कर सकते हैं। ये प्रयोग भी आप कर सकते हैं। बहुत सिंपल है, लेकिन इसके लाभ आपको ज़रूर मिलेंगे। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।